हेलो दोस्तों, जैसे कि हम लोग देख पा रहे हैं कि कल से जो है Morpho Morpho RD service चलाने में दो तरह का एरर आ रहा है। एक तो आपका जो है जब आरडी सर्विस चल रहा है मार्फो का तो आपका डिवाइस रजिस्ट्रेशन फेल बता रहा है, और दूसरा एरर ये आ रहा है कि टेलीमेट्री चेक अनसक्सेसफुल। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगा कि आप इसको परमानेंटली कैसे फिक्स कर सकते हैं, कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना होगा कि आपको अपना पुराना Morpho RD सर्विस अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके लिए आपको कंट्रोल पैनल में जाना होगा। कंट्रोल पैनल में जाने के बाद में प्रोग्राम में जाना होगा और प्रोग्राम जाने के बाद प्रोग्राम एंड फीचर्स, यहाँ आपको Morpho RD सर्विस जहाँ भी होगा उसको अनइंस्टॉल करना होगा। I think ये हमारा दो Morpho RD सर्विस है, आप देख सकते हैं। इसको हम लोग कर देते हैं अनइंस्टॉल। तो सर्वप्रथम हम लोग पुराना आरडी सर्विस अनइंस्टॉल करेंगे। ये आपका एक हो गया और दूसरा ये भी आपको अनइंस्टॉल करना है। आप देख सकते हैं कि हमारा पुराना Morpho RD सर्विस अनइंस्टॉल हो गया। उसके बाद में आपको अपने माई कंप्यूटर में जाना है और खोल देना है सी ड्राइव। सी ड्राइव में जाने के बाद में आपको मार्फो रिलेटेड जो भी फोल्डर दिखते हैं उसको डिलीट करना है। तो आपका एक ये हो गया, एक ये, हम दोनों इसको डिलीट कर देते हैं। अब आपको क्या करना होगा, सब प्रथम आ जाना है Morpho RD के वेबसाइट पे, ऑफिशियल वेबसाइट पे। हम आ गए और पहला जो लिंक खुल रहा है उस पर हम क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से आपका होम पेज खुल जाएगा। यहाँ आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ जाना है और आपको सबसे नीचे वाला window S T T P S one two seven zero zero one इसी को डाउनलोड कर लेना है। तो हम यहाँ क्लिक कर देते हैं। ये हमारा डाउनलोड हो रहा है और डाउनलोड हो भी चुका है। तो थोड़ा इसको फोल्डर में सेव होने में समय लग रहा है। ये हमारा सेव हो गया। चलिए हम इसको एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं।
आपको अब क्या करना होगा, इस फोल्डर खोल इस फोल्डर को खोल के और ये जो आरडी सर्विस है इसको रन करा लेना होगा। अब ये हमारा न्यू आरडी सर्विस इंस्टॉल हो रहा है। थोड़ा सा समय लग रहा है, मैं वीडियो को स्किप नहीं करूँगा और आप लोग भी स्किप ना करें तो अच्छा रहेगा, क्योंकि स्किप करने से कुछ चीज़ें छूट जाती है। आप देख सकते हैं कि हमारा जो Morpho RD सर्विस था वो सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अगर ऐसा आपका नहीं बताता है तो आपको अपना पीसी एक बार रिस्टार्ट कर देना है, और अगर आप पीसी रिस्टार्ट नहीं करना चाहते तो आपको सर्विस में आ जाना है, Morpho RD सर्विस यहाँ एक बार स्टॉप करना है और फिर स्टार्ट कर देना है। देखिए दोस्तों, हमारा सक्सेसफुली हो चुका है। तो मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। जब आप ये न्यू मार्फो इंस्टॉल कर देते हैं तो ये जो है एच टी टी पी एस पे चलता है, जो कि जैसे आपका बी सी पोर्टल हो गया, किसी भी बैंक का कैशिक पोर्टल हो गया, इस पे आराम से चलेगा, कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप ई श्रम कार्ड, पे नियर बाय, स्पाइस मनी और अदर चीज़ें चलाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको एक सेटिंग, छोटी सी सेटिंग करनी पड़ेगी जो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो सबसे पहले आपको जाना है माई कंप्यूटर में। माई कंप्यूटर में जाने के बाद में सी ड्राइव में जाना है और सी ड्राइव में जाने के बाद में आपको Morpho R D service L zero soft खोल लेना है। तो इसमें आपको एक सेटिंग दिख रही है, कॉन्फ़िग सेटिंग, आप देख सकते हैं। इस पर आपको डबल क्लिक करना है तो इस तरह से आपका नोटपैड खुल जाएगा। उसके बाद में यहाँ आपको कम्युनिकेशन मोड दिख रहा होगा, इसको कर लेना है एक। एक करने के बाद में आपको सेव कर लेना है। सेव करने के बाद फिर आपको सर्विस खोल लेना है। ये हमने सर्विस खोल ली और आपको इसमें सर्च करना है Morpho RD. हम Morpho RD पे आ गए और इसको अब दोबारा एक बार स्टॉप करते हैं और फिर स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, कम्युनिकेशन मोड एक करने पे आप सारी एपीएस की वेबसाइट चला सकते हैं। देखिए ये हमारा सक्सेसफुल हो चुका है। चलिए हम आपको कुछ लाइव दिखा दें। जैसे मैं अपना, मैं आपको आयुष्मान लॉगिन करके दिखा दे रहा हूँ।
शायद मेरा सीज़न एक्सपायर हो गया है, मैं दोबारा लॉगिन कर रहा हूँ। और बस मैं आपको लाइव दिखाना चाहता हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो। और आपको बस आपको ध्यान देना है कि वहाँ अगर कम्युनिकेशन मोड ज़ीरो है इस जगह पे, यहाँ अगर ज़ीरो है तो आप एक कर लें। एक करने से आपके जो भी ए पी एस सर्विसें होती है या ई श्रम कार्ड होते हैं चलते हैं। अगर आप ज़ीरो कर ले, ज़ीरो ही रहने देते हैं तो इसमें आपका जैसे पी एन बी का बी सी पोर्टल हो गया और आपका एस बी आई का हो गया, बी ओ बी का हो गया, तो इसको चलाने के लिए आपको ज़ीरो करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो हमें अभी ज़ीरो नहीं करना है क्योंकि मैं आपको आयुष्मान कार्ड लाइव लॉगिन करके दिखा रहा हूँ। दोस्तों हमारा कैप्चा सक्सेसफुली हो चुका है और आप देख सकते हैं कि हमारा morpho RD service successfully install हो गया है। दोस्तों इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, ठीक है। तो आपका हमारा वीडियो कैसा लगा इसके लिए आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।